आज का हमारा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। हमारी लाइफ में ऐसे लोग क्यों आते हैं जो हमें बहुत नेगेटिव फील करवाते हैं? हम बार बार अपने मन में ये क्वेश्चन रिपीट करते रहते हैं कि ये toxic लोग कहाँ से आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं मेरी लाइफ में, मैं तो ये अट्रैक्ट नहीं करना चाहती। हम अपने इसी क्वेश्चन में गुम हो जाते हैं और हम फ्रस्ट्रेट होते रहते हैं कि हमारे आसपास के लोग इतने toxic क्यों, इतने नेगेटिव क्यों हैं। अगर ऑफिस में जाती हूँ वहाँ पे भी वही लोग, अगर फैमिली में देखूँ तो वहाँ पे भी वही लोग, अगर रिलेशनशिप में किसी के साथ बात करें तो वो भी हमें वैसे ही नेगेटिविटी ट्रांसफ़र कर रहा है। तो इस क्वेश्चन के आपको सारे क्वेश्चन के आंसर आज इस वीडियो में मिलेंगे। एंड अगर आप अपनी लाइफ में ऐसे अट्रैक्शन को चेंज करना चाहते हैं तो LAWOFATTRACTION को फॉलो करना स्टार्ट करिए, ब्लाइंडली उसके ऊपर ट्रस्ट करना शुरू करिए। तो सबसे पहली चीज़ जो आपको मैं बताना चाहती हूँ, toxic लोग आपकी लाइफ में क्यों आते हैं? क्योंकि आप अपने अंदर कुछ ना कुछ toxic फील कर रहे हैं। कभी भी जो अट्रैक्शन है वो वन साइडेड नहीं हो सकता। आप कभी भी ये नहीं कह सकते कि मैं सैड हूँ और मेरी लाइफ में हैप्पीनेस आ जाएगी, या फिर मैं लोनली हूँ तो मेरी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्यार मुझे मिलेगा। ऐसा कभी नहीं हो सकता। अगर आपकी ओर सैडनेस है तो सैडनेस ही बाहर से मिलेगी, अगर आपकी ओर से टॉक्सिसिटी है तो बाहर से टॉक्सिसिटी ही मिलेगी। वो लोग इसीलिए आ रहे हैं क्योंकि आप अपनी लाइफ में किसी ना किसी जगह पे वही toxic फीलिंग जो है ट्रांसफ़र कर रहे हैं। आपके ऑरा में से वो वाइब्रेशन बाहर जा रही है जिससे मैचिंग मिलती जुलती वाइब्रेशन आपकी लाइफ में आ रही है, in the form of negative people, in the form of negative situations, in the form of toxic people, toxic relationships. तो पहली चीज़, हमेशा जब भी लगे कि मेरे आसपास के लोग बहुत नेगेटिव हो गए हैं, अपने ऊपर काम करना शुरू कर दो, अपनी वाइब्रेशन को ऊपर उठाने के लिए उसके ऊपर काम करना शुरू कर दो। अगर toxic फील हो रहा है तो पॉजिटिव फील करना शुरू करना है। उस पॉजिटिव फील करने के लिए आप बहुत कुछ चीज़ें कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी हाई वाइब्रेशन कैसे ऊपर लेकर जाएं मैंने वीडियो बनाई है, और आप हैप्पीनेस कैसे फील कर सकते हैं मैंने वो वीडियो भी बनाई है। तो आप इनमें से कोई भी चीज़ को अप्लाई कर सकते हैं। Point number two, we attract what we are not what we want. हम वही आकर्षित करते हैं जो हम हैं। अगर मैं अपने अंदर सैड हूँ या फिर नेगेटिव हूँ किसी को भी लेकर, तो मैं ऐसे ही लोग अट्रैक्ट करूँगी जो मुझे बहुत नेगेटिव फील कराएंगे। मे बी वो पर्सन मुझे नेगेटिव फील ना कराए, लेकिन मेरी लाइफ में कुछ ऐसा इंसान ज़रूर आ जाएगा जो मुझे नेगेटिव फील कराएगा। इसीलिए अपने अंदर के इमोशंस को चेक करना शुरू करना है कि मैं क्या फील कर रही हूँ, what I am feeling right now, मैं क्या फील कर रही हूँ, क्या मैं यही अट्रैक्ट करना चाहती हूँ अपने आप से। हर दिन ये सवाल करेंगे तो आप अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल करना सीख जाएंगे और आपकी फीलिंग ही इस यूनिवर्स में जा रही है और उसी फीलिंग से मिलती जुलती चीज़ें आपकी लाइफ में लेकर आ रही है। तो अपनी फीलिंग को कैच करें। अगर आप अपनी फीलिंग्स को कैच कर पाएंगे तो आप उनको करेक्ट भी कर पाएंगे।
बहुत सारे लोगों के साथ ये होता है कि वो अपनी फीलिंग्स को कैच ही नहीं कर पाते और जब उनसे पूछा जाता है कि आप नेगेटिव फील कर रहे होंगे इसीलिए आपकी लाइफ में ऐसे लोग आ रहे हैं, तो वो बोलते हैं कि नहीं, मैं तो हमेशा खुश रहती हूँ या फिर खुश रहता हूँ। ऐसा नहीं हो सकता कि अगर आपके अंदर की वाइब्रेशन पॉजिटिव है तो आपकी लाइफ में नेगेटिव अट्रैक्शन हो, ऐसा नहीं पॉसिबल है। नंबर थ्री जो आप कर सकते हैं toxic लोगों को अपनी लाइफ से आउट करने के लिए, अगर एग्जिस्टिंग सिचुएशन ऐसी है कि बहुत सारे लोग नेगेटिव हैं, अपने ऊपर तो काम करना है, अपने इमोशंस को कैच करना है, उनको करेक्ट करना है, एफर्मेशंस का सहारा लो, वाटर बॉटल के ऊपर उनको पेस्ट करो। नेगेटिव लोगों के लिए स्पेशली क्या आपको एफर्मेशन रिपीट करनी है, हमेशा जब भी आपको उनकी कोई बात नेगेटिव लगती है उनको पॉजिटिव थॉट भेजना शुरू करें, उस सिचुएशन को इग्नोर करके उनको पॉजिटिव एफर्मेशन बोलना शुरू करें। मन में चाहे उनके सामने चाहे विस्पर करें, उनकी फोरहेड पे देखें, उनकी आंखों में मत देखें क्योंकि आंखों से भी एनर्जी ट्रांसफ़र होती है, उनके फोरहेड पे देखकर उनको अपनी ओर से पॉजिटिव बोलना शुरू करें, ना कि एक नेगेटिव क्वेश्चन की चेंज शुरू करें कि अब ये ऐसा बोल रहे हैं, फिर ये ऐसा बोलेंगे, फिर ये ऐसा करेंगे जिससे मुझे और तकलीफ़ होगी। हम मोस्टली ये गलती करते हैं कि हम नेगेटिव बातों की चेन को स्टार्ट कर देते हैं। आपको क्या करना है, आपको उनकी पहली ही नेगेटिव बात के पहले ही पॉजिटिव एफर्मेशन बोलना शुरू कर देना है कि ये बहुत बदल चुके हैं, ये मेरे से बहुत प्यार से बात करते हैं, अचानक में इनमें बहुत सारा चेंज आ गया है और ये सिर्फ़ और सिर्फ पॉजिटिविटी ही मुझे देकर जाते हैं, ये बहुत अच्छे इंसान बन चुके हैं और इनका ऑरा बहुत ही पॉजिटिव है जो मुझे बहुत पॉजिटिव फील करवाता है। I am feeling love, मुझे बहुत प्यार का एहसास होता है जब भी मैं इन लोगों के ऑरा में आती हूँ। तो इस तरह की कुछ भी रैंडम एफर्मेशंस आपको बोलते जाना है, बोलते जाना है। जब आपकी ओर से वाइब्रेशन पॉजिटिव जाएगी तो उस इंसान की वाइब्रेशन भी चेंज हो जाती है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन का मैं और का आंसर देना चाहती हूँ कि जो लोग बोलते हैं कि क्या हमारे कुछ करने से किसी के ऊपर असर पड़ेगा, बिल्कुल पड़ता है। जब हम अपने आप को चेंज करते हैं तो हमारे आसपास के लोग बदल जाते हैं, लेकिन जब हम नेगेटिव होते हैं तो हमारे आसपास के लोग नेगेटिव बिहेव करते हैं, क्योंकि एनर्जी कनेक्टेड है, हम सभी की एक ही एनर्जी है। इस कॉन्सेप्ट को कभी भी भूलना नहीं है। At energy level we all are one, हम सभी एक ही हैं। इसी वजह से अगर मैं यहाँ पे, हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी भी है कि अगर मैं यहाँ पे रह के किसी के भी बारे में पॉजिटिव थॉट क्रिएट करूँ तो वहाँ पे वो इंसान कहीं पे भी हो उसकी लाइफ में वो पॉजिटिविटी आना शुरू हो जाएगी, डिपेंडिंग अपॉन मैंने कितनी स्ट्रेंथ के साथ, कितनी स्ट्रॉन्ग वाइब्रेशन के साथ उसके लिए वो चीज़ें रिपीट की हैं। तो थर्ड चीज़ क्या करनी है, आपको पॉजिटिव एफर्मेशंस बोलनी है। सबसे पहली चीज़ आपको अपने इमोशंस को कैच करना है, हमेशा अपने आप के ऊपर ये चीज़ लेकर आना है कि ओके मेरे अंदर टॉक्सिसिटी है जिसकी वजह से मुझे ये लोग toxic लग रहे हैं, मुझे अपने आप को क्लीन करना है। क्लीन करने के लिए आप कुछ भी कर सकते हैं, वाइब्रेशन वाली वीडियो देख सकते हैं, ऑरा क्लींजिंग कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। नंबर टू, अपने इमोशंस को हर दिन चेक करना है।
कि क्या मैं फ़ील कर रही हूँ और मुझे क्या डेली इसको फ़ील करना है या फिर इसको चेंज करना है, तो चेंज करो उसको। एंड नंबर थ्री, जिस भी इंसान से बहुत नेगेटिविटी फील होती है उसके, उसको देखकर या उसको इमेजिन करके उसको पॉजिटिव थॉट्स देना शुरू करें, पॉजिटिव फीलिंग्स भेजना शुरू करें, सिर्फ ऊपर ऊपर से नहीं, इंटरनली ऐसा मान के कि वो इंसान भी आप ही जैसा है। बस जब आपने इस तरह उसको एक्सेप्ट कर लिया है कि ये इंसान भी मेरी तरह ही है, शायद ये तकलीफ़ में है जिसकी वजह से ये दूसरों को तकलीफ़ दे रहा है, जब आप इस फीलिंग को समझ जाएंगे तो आपके अंदर से वो नेगेटिव इमोशंस उसको नहीं जाएंगे और जब आपकी ओर से वो नेगेटिविटी जाना बंद हो जाएगी तो उधर से नेगेटिविटी रिसीव होना भी बंद हो जाएगी। तो I hope आपके इस क्वेश्चन का मैंने बहुत अच्छे से आंसर दिया है और ये एक्चुअल में वर्क करता है। अगर आप इसकी प्रैक्टिस करोगे तो आपको रिजल्ट्स मिलने शुरू हो जाएंगे। एंड हमेशा प्रैक्टिस करते रहें, lawofattraction को फॉलो करें। एंड और वीडियोस देखने के लिए keep practicing, subscribe to my channel, like my video and share with as many people as you can. Thank you so much for watching my video.